कहते हैं कि खून पानी से गाढ़ा होता है, कहावत बहुत पुरानी है और उस पर वो व्यवहारिक जीवन में देखेंगे तो वो परिलक्षित होता हुआ भी दिखता है। Mulayam Singh Yadav जिनको नेताजी कहा जाता है, उनके साथ भी कुछ ऐसा ही होता दिख रहा है। उनके सामने सबसे बड़ा धर्म संकट है कि shivpal yadav, भाई shivpal yadav और बेटे akhilesh yadav में से किसको चुने। बिल्कुल बात सही है कि धर्म संकट में तो रहेंगे, पहले भी वो अपना स्टैंड इस तरह का लेते रहे हैं, कुछ पता नहीं चलता उनके बारे में कि नेताजी बुढ़ापे में क्या करेंगे। आ, चुनावी चक्कलस में बताएंगे कि नेताजी ने अपने जन्म दिवस पर क्या किया, दोनों के साथ भाई shivpal yadav देखते रह गए और बेटे के खेमे में पहुंच गए केक काटने। यानी कि जो पहलवानी करते थे वो केक की तरफ दौड़ लिए। कहाँ तो उनका इंतजार हो रहा था सैफई में कि दंगल हो रहा है, वो चूँकि पुराने पहलवान रहे हैं तो वहाँ वो पहलवानी के रिंग में आएंगे, अखाड़े में आएंगे, भाई के साथ बैठेंगे, लेकिन उन्होंने चुना केक को। अरे क्यों न चुने, आखिरकार इक्कीसवीं सदी है, यंग का यंग यंगस्टर्स की ये सदी मानी जा रही है, बेटा यंगस्टर है और वो केक जो है उन्हें ज़्यादा भाने लगा है, पहलवानी जो है वो भूलने लगे हैं। पुराने मास्टर जी भी हैं और पहलवान भी है। हालांकि जो उनके बारे में बताया जाता है कि वो shivpal yadav उनके काफ़ी नज़दीक रहे और लास्ट तक जब वो अकेले पड़ गए थे, परिवार में अलग थलग पड़ गए थे, तब भी उन्होंने shivpal yadav ने उनका साथ दिया था और कहा था कि मैं नेताजी का साथ कभी नहीं छोड़ूंगा। और जो उनके बेटे टीपू कहलाते हैं, यानी कि बड़े बेटे akhilesh yadav जो मुख्यमंत्री थे, शुरू में तो उन्होंने उनके प्रति ओबीडियंसी दिखाई थी, लेकिन बाद में एक तरह से वो बागी हो गए थे। तो एक तरफ चाचा थे और दूसरे तरफ भतीजा थे। चाचा भतीजा का जंग लंबे लंबे समय तक चला था, आपको याद होगा। और जो ये रेफरी की भूमिका में आ गए थे नेताजी, कभी इनको शांत करते थे, कभी उनको शांत करते थे। लेकिन जब से shivpal yadav जी ने नई पार्टी बनाई है, प्रगतिशील Samajwadi Party Lohia, तब से उनके सामने धर्म संकट हो गया है कि वो जाएं तो किधर जाएं। तो जो उनके जानने वाले बता जानते हैं वो बताते हैं कि नेताजी जो है सामान्य तौर पे वो कहते कुछ और हैं बेशक, लेकिन जो है उनका झुकाव akhilesh yadav के प्रति रहता है। अरे हो भी क्यों नहीं भाई, कलयुग है, पुत्र मोह तो सबको हो जाता है, पुत्र मोह उनको भी हो रहा है। बेशक भाई ने उनका साथ दिया हो, आ, मुश्किल घड़ी में साथ दिया हो जब पूरा परिवार उनका साथ छोड़ रहा था तो, लेकिन अब वो भाई का साथ छोड़ रहे हैं। shivpal yadav ने ट्वीट करके अपनी भावनाओं की भी अभिव्यक्ति की है, क्या करें कि उनका इंतजार हो रहा था। और वो जो है ये भी साथ में बोलते हैं कि वो अखाड़ा में इंतजार कर रहे थे उनके कि वो यहाँ पे आएंगे, उन्हीं के लिए इस दंगल का आयोजन कराया था, उनका अस्सीवां बर्थडे था, लेकिन वो यहाँ पे नहीं आए। कोई बात नहीं, वो नेताजी के प्रति हमेशा लॉयल बने रहेंगे। अब कितना लॉयल बनते हैं, अब जब अगला चुनाव आएगा तब देखने वाली बात होगी कि नेताजी किस पार्टी से चुनाव लड़ते हैं, कहाँ लड़ते हैं। कह तो रहे हैं कि अभी मैं दोनों का साथ दूंगा, लेकिन किस पार्टी से लड़ते हैं, कहाँ से लड़ते हैं, क्या एक दूसरे के खिलाफ कभी इनके लिए कार्यक्रम करेंगे, सभा में जाएंगे, कभी शिवपाल के लिए जाएंगे, कभी अखिलेश के लिए जाएंगे, और दो एक जगह पे जाएंगे तो एक दूसरे के खिलाफ बोलेंगे। ये सब देखने वाली बात है। लेकिन जो है नेताजी ने ये साबित कर दिया कि जो है खून जो है पानी से गाढ़ा होता है, अंततः उनका पुत्र मोह उन्हें बुरी तरह से अपनी तरफ खींच रहा है। तो आप ऐसे चक्कलस देखने के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar और उसे सब्सक्राइब कीजिए।